बहुत बड़ी खुशी है कि जम्मु कास्मीर में शांती ज्यादा मुझबूत हो रही है। यहां कात्यमवाद पोरा खत्म हो रहा है। कुछ बीज बीज ने कुछ गटना ये गटती है। लेकिन यहां टूरिस आने के लिए कोई बिलकुल डर नहीं है। मतलब अभी तक अकड़े 370 अर्टी के लटाने के बाद यहां दो क्रोड 11 लाग से ज्यादा लोगों ने मतलब यहां अपना तूरिस के रूप में उदर आये है। और वो उन्होंने पोरा कास्मीर का जो संदर है उसको देखा है। जम्मू में भी मतलब काफी लोग उदर आते हैं। लेकिन ज्यादा टूरिस्ट का कस्मीर में आते हैं। तो यहां शांती है और अभी मानने लजी साहब जमारी बात हुई है मनुशना साहब से। उन्हें बताया है कि बाए नव जवानों को बेरोज़गार मिलना बहुत बड़ा जुरूरी है। और इसलिए जहां जहां बैकलॉग है जहां जहां रिकूर्टमेंट आवशक है वह हर महने में हम रिकूर्टमेंट करने कुशित कर रहे हैं। और यहां के नव जवानों को रोज़गार सरकारी देनी की भी कोशिस है और होटेल इंडर्स्ट्री है बाकी की इंडर्स्ट्री है उनके लिए जमीन भी दे दी गई है तो इंडर्स्ट्री अगर चालो हो जाती है तो लाखों नव जवानों को यहां रोज़गार मिल सकता ह और इसलिए भारत सरकार की कोशित है कि हमें आनंद इस बात का है कि जमू कास्मीर में तिरंगा जिन्दा लग रहा है जमू कास्मीर के लोगों ने 60% होटिंग मतलब वह लोग सभा की जुनाव में किया है यह हमारे लिए बहुत बड़ी अगलों की बात है मैं सभी जनता का अ प्रेंट है प्रेंग का मतलब रेल लाईने हैं यह बेरोजगारी है किसानों के लिए ज्यादा मदत है विद्वाज है अभा महिलाओं को मदत है दिव्यांग जन है सेडूल कास है वीची है सबी लोगों को न्याय देने की कोशीज मतलब हमारी सरकार की है जान बौश कर पा पाकिस्तान ने ध्यान में रखना चाहिए कि अगर पाकिस्तान की प्रगती करनी है तो पाकिस्तान ने भारत के साथ संबन्द अच्छी रखने चाहिए पाकिस्तान ने आत्रंगवाद को खत्म करना चाहिए पाकिस्तान ने पाक व्यापत कास्मेर को भारत हवाले करना और पाकिस्तान की अच्छी डेवलोप्मेंट, एकनोमिकल डेवलोप्मेंट, सोशल डेवलोप्मेंट करने के लिए भारत का साहरा लेना चाहिए तो ये कब मतलब उद्धी का पाकिस्तान को आएगी मालूब नहीं है लेकिन इसा आतंगवाद फैला कर उनको क्या पाइदा है मतलब जान बूचकर इसी दर की घटना एक घटती रहे पचातर सालों में ये मतलब सिलसिला जारी है जब से देश को आजादी